नमस्कार दोस्तों, welcome to our one day exam classes. देखिए, आज आप लोग का सीटेट का पेपर था और CTET 2018 का पेपर आज 9 तारीख को आप लोग का 9 दिसंबर को पेपर था। तो आज के पेपर में जो सुबह का शिफ्ट का पेपर था वो JUNIOR LEVEL का पेपर आता है सुबह की, और शाम को आता है प्राइमरी लेवल का। तो अभी मैं आपको जूनियर का डा-, डाल रहा हूँ अभी इस, इस वीडियो में, और धीरे धीरे मैं आपके जूनियर के सभी सेट हल करा दूंगा और जो आपके, जो आपके प्राइमरी के हैं इनके वीडियो आपको डालूंगा। तो आपको धीरे धीरे सभी के आपको आंसर मालूम चल जाएंगे। तो हम इसको सॉल्व करा रहे हैं। और देखिए, गणित और विज्ञान में से भी हम सिर्फ विज्ञान को सॉल्व करा रहे हैं। तो ये भाग टू है और कुछ लोगों ने इसमें सामाजिक अध्ययन भी ले रखा होगा। तो देखिए, हम यहाँ इकसठ क्वेश्चन से कराने जा रहे हैं। इकसठ क्वेश्चन पी नंबर की सीरीज है, ये पी नंबर की सीरीज है आपकी। तो पी वालों के लिए सही है और बाकी लोग मिला लीजिए अपना, थोड़ा बहुत इधर उधर होगा, बाकी आंसर तो वही होंगे। तो बहुत से दोस्त अभी मेरे चैनल के माध्यम से नहीं जुड़े हैं तो उनको जानकारियाँ नहीं मिल पाती हैं, सेट जो हम सॉल्व करा रहे हैं उनको नहीं मिल पाएंगे। आगे के सेटों के लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो चल रहा होगा उसके नीचे आप लोग देखेंगे तो आप देखेंगे नीचे ये लाल रंग की सब्सक्राइब की बटन लगी हुई है, इसको आप लोग दबा दीजिएगा तो हमारा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और आगे की आपको हर वीडियो हमारे चैनल के माध्यम से मिल जाएगी, आपको नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा और इससे आपको सब पेपर की अपडेट मिलती रहेगी। तो इसको दबा दीजिए और ये काला हो जाएगा। तो हम अपने चलते हैं वीडियो को चलते हैं। तो देखिए, हम विज्ञान का सेट आपको हल करा रहे हैं। विज्ञान के साठ से लेकर नब्बे तक क्वेश्चन है। तो चलिए हमने पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पेट्रोलियम का उत्पाद नहीं है, इसमें पूछा है। इकसठवां क्वेश्चन हमारा है, पी सीरीज का CTET 2018 का पेपर है ये। तो इसमें देखिए, सीएनजी जो होता है हमारा वो पेट्रोलियम से नहीं निकलता है और बाकी पैराफिन, मोम, विटामिन और मिट्टी के तेल ये सभी पेट्रोलियम के ही उत्पाद हैं। जब पे-, पेट्रोलियम को आपको गर्म करके सब किया जाता है तो क्या करते हैं, इसमें से सीएनजी नहीं निकलती, बाकी सब कुछ निकलता है। दूसरा क्वेश्चन हमारा, रेड डाटा बुक का रिकॉर्ड रखती है, अर्थात रेड डाटा बुक किसका रिकॉर्ड रखती है? तो संकटग्रस्त जीवों का और प्राणियों का जो है वो आपका रेड डाटा बुक करती है, विलुप्त प्राणियों का दूसरी बुक लगती है। तो इसको भी आप कंफ्यूज मत होइएगा। अगली बात करते हैं, जूते के सोल असमतल क्यों किए जाते हैं? देखिए, जूते के सोल असमतल क्यों किए जाते हैं? जड़त्व को बढ़ाने के लिए। जड़त्व अगर बढ़ेगा तो आप फिसलेंगे नहीं, इसलिए क्या करते हैं, जूते के सोल को समतल ना बना करके थोड़ा से आकार ऐसे दिया जाता है ताकि आप फिसले नहीं, इसलिए। तो ये आप लोग के लिए था। इसके बाद चौंसठ क्वेश्चन की बात करते हैं। सिरका ने, सारिका ने, सॉरी, सारिका ने आसुत जल एक बोतल में लिया और पता लगाने की कोशिश की कि वह विद्युत सुचालक है या नहीं, उसे क्या प्राप्त होने की संभावना। देखिए, जो आसुत जल होता है, डिस्टल वाटर, यहाँ इंग्लिश में आप पढ़ेंगे तो ये बिल्कुल प्योर होता है। इसमें क्या होता है, ये विद्युत रोधी होता है, ना तो इसमें आपका विद्युत आती कि विद्युत का सुचालक नहीं होता है, तो इसमें क्या होगा, उसे प्राप्त नहीं होगा। ये एक विद्युत का असुचालक कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं विद्युत रोधी है ये, आपको कुचालक या विद्युत रोधी कह सकते हैं। हमारा पैंसठवां क्वेश्चन है। देखिए, जो सीटेट का पेपर आता है काफ़ी लेंदी पेपर आता है। इसमें क्या होता है, एक क्वेश्चन के काफ़ी आंसर आपको लगेंगे, लेकिन उसमें से आपको सबसे अच्छा ऑप्शन आपको चुनना होगा उन चार विकल्पों में से। तो इस पर ध्यान रखिएगा, आपके विचार और मेरे विचार कभी मैच भी नहीं हो सकते हैं। आपका आंसर कुछ और हो सकता है, मेरा आंसर कुछ और हो सकता है। तो जिसमें भी आपको डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में उसको कहिए, बताइए, हम उसका आपको ज़रूर आपको जवाब देंगे उसका। देखिए इसमें पूछा कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो इसको आप लोग पढ़िए चारों कथनों में। देखिए इसमें क्या कहा गया है, किसी विद्युत परिपथ में सुरक्षित प्रवाहित होने के लिए विद्युत धारा अधिकतम सीमा है। देखिए यहाँ पर पढ़ लीजिएगा, असत्य कथन आपको चुनना है। सभी भवनों में विद्युत परिपथों में फ्यूज लगाए जाते हैं। यदि परिपथ में उपयुक्त फ्यूज लगाया जाए तो सुरक्षित सीमा से अधिक विद्युत धारा होने में यह उड़ जाएगा। किसी विद्युत परिपथ में सुरक्षित होने के लिए विद्युत धारा न्यूनतम न्यूनतम सीमा होनी चाहिए। तो जो सही इसमें आंसर है वो पहला है। देखिए अधिकतम नहीं होनी चाहिए, ये गलत है, इसका गलत ही पूछा है, इसमें से न्यूनतम होगी तो नहीं जलेगा, अधिकतम में जल जाएगा। एक देखिए छठवां क्वेश्चन हमारा, बढ़िया क्वेश्चन देखिए आते हैं सीटेट में हमेशा ही। किस किस स्थान की चक्रवात से सबसे अधिक प्रभावित होने की संभावना है? यहाँ पर आप लोगों ने गौर नहीं किया होगा ऑप्शन पे, गौर करिएगा, पुरी, मुंबई, गोवा और पोरबंदर में आप यहाँ पर गौर करेंगे, जो तीनों है ना ये पश्चिम के क्षेत्र के हैं और सिर्फ एक है जो पुरी आपका उड़ीसा में पड़ता है। तो यहाँ पर आपके चक्रवात आते हैं, तमिलनाडु में आता है, पुरी में आता है, आंध्र प्रदेश में आता है, तो पूर्वी साइड में आपके चक्रवात आते हैं, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा पुरी। पृथ्वी पर ऋतुएं बदलती हैं क्योंकि देखिए पृथ्वी पर ऋतु बदलने का सबसे बड़ा कारण है, आप सभी लोग पढ़ते होंगे, बचपन से पढ़ते चले आए हैं, जो पृथ्वी है ना अपने अक्ष पे थोड़ी सी झुकी हुई है, अपने अक्ष के सापेक्ष झुका हुआ है, तो ये भी गलत है हमारा। और समांतर तो है ही नहीं है और लंबवत तो है ही नहीं, थोड़ी सी झुकी है, साढ़े तेईस अंश साढ़े तेईस डिग्री आपको झुकी हुई है, तो ये आपका सही होगा पहला ऑप्शन सड़सठ का। अड़सठ की बात करते हैं तो दो स्तंभ दिए गए हैं ए और बी। अगर आप लोग कुछ दिक्कत हो रही है तो हिंदी की जगह मैंने इंग्लिश का भी यहाँ पर ऑप्शन है, तो इंग्लिश में आप लोग देख लीजिएगा। दो स्तंभों में से मिलाना है। देखिए जब आपको चार में मान लीजिए चारों नहीं आते हैं तो दो तो आते ही होंगे ना, तो दो देखिए मिला लेते हैं पहले, जो आपके लिए सरल पड़ेगा। देखिए ह्यूमस जो होता है वो आपके क्या होते हैं, मृतक होते हैं। पादप और जंतुओं के जो मृतक होते हैं ह्यूमस कहते हैं उसको। और अपघटक जो होते हैं आपके सूक्ष्म जीव होते हैं, जो छोटे छोटे सूक्ष्म जीव होते हैं ना, जो बाद में जो सड़ा गला खाते हैं वो होते हैं सूक्ष्म जीव। अब यहाँ पर ए का जो हमारा हो जाएगा वृक्ष वितान, मतलब बड़े वृक्ष की शाखाएं होता है इसका ऑप्शन, तो ये चौथा हो जाएगा। और शाही जो होता है एक जंगली जंतु होता है, तो इस प्रकार से आप इसको मिला लीजिएगा। अगर ऑप्शन की बात करेंगे तो ए का हो जाएगा चौथा, ए का चौथा हो जाएगा, और यहाँ से अगर आप देखेंगे तो हमारा तीसरा ही ऑप्शन सही हो जाएगा ए के चौथा से, और डी का हमारा तीसरा हो जाएगा, डी का हमारा दूसरा सॉरी, तो यहाँ से हमारा यही सही है। आगे बात करते हैं सिक्सटी नाइन में, विज्ञान के चर रचनात्मक आकलन क्यों महत्वपूर्ण है?
देखिए, रचनात्मक आकलन इसलिए आपके हैं तो इसमें क्या होता है, यदि यह शिक्षार्थियों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण के विकास के लिए सहायक है, इसलिए आवश्यक है। अपने हम सत्तर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विद्यालयों में विज्ञान मेले का आयोजन क्यों किया जाता है, ये आपका क्वेश्चन है। तो इसमें देखिए किया जाता है शिक्षार्थियों में विज्ञान में सृजन एवं प्रयोग की क्षमता का विकास करने के लिए किया जाता है, इसलिए आपका यहाँ पर विज्ञान मेले का आयोजन किया जाता है। इकहत्तर की बात करते हैं, एक शिक्षक के नाते निम्नलिखित में से किसे आप शिक्षण विधा के लिए सबसे उपयुक्त समझते हैं? सबसे उपयुक्त जो समझेंगे आप, अवधारणाओं से संबंधित गतिविधियों को शिक्षार्थियों से कराना, मतलब जो भी कार्य मान लीजिए आप कराने के लिए जहाँ भी लिखा होगा ना, वो बहुत अच्छा आपके लिए उपयुक्त होता है, क्योंकि आपको कराना है, सब कुछ ज़्यादातर विद्यार्थियों से कराना है, अपने से बस आपका सहयोग प्रदान करना, यही एक बाल केंद्रित शिक्षा का उद्देश्य होता है। तो यहाँ पर जो सबसे अच्छी अवधारणा होगी वैज्ञानिक विधि होगी, शिक्षार्थियों से कराना होगा इसमें। देखिए जो आपका एनसीएफ की 2005 के अनुसार अच्छी विज्ञान शिक्षा जीवन के प्रति सत्य होती, इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ यह है कि विज्ञान बालक को मनो जो आपके वैज्ञानिक ज्ञान अर्जित कराने की प्रक्रियाओं को सीखने लायक बनाता है, इसलिए आपका सही है। तो ये बढ़िया आपका है। इसमें आप लोग के आंसर थोड़ा भिन्न हो सकते हैं, इसमें आप लोग बताइएगा अपना मत। तिहत्तर क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्नलिखित में कौन सा वैज्ञानिक दृष्टिकोण का गुण नहीं है? तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण का देखिए जो गुण नहीं है, कठिन कार्य नहीं है, खुला मस्तिष्क होना चाहिए, हमेशा ओपन माइंडेड बना होना चाहिए। इंग्लिश में देखेंगे ओपन माइंडेड है, खुला मस्तिष्क को आप कुछ दूसरा मत समझिएगा। अधिक सीखने की उत्सुकता होनी चाहिए और वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए, कठिन कार्य नहीं, मतलब इसका दृष्टिकोण नहीं है। चौहत्तर की बात करते हैं, हरि ने हरि कक्षा छः के शिक्षार्थियों को घूर्णन गति पढ़ाना चाहता है, निम्नलिखित में कौन सी सबसे अच्छी विधा होगी? देखिए ये आ गया आपका ज्योग्राफी मतलब भूगोल। भूगोल में क्या होता है, जब तक आप प्रदर्शन करके नहीं सिखाएंगे ना तब तक आपका सफल नहीं होगा। आपको क्या लेना होगा, एक ग्लोब लेना होगा, उसका प्रदर्शन करके आप घूर्णन पढ़ाएंगे तो वो प्रदर्शन कहलाता है। उदाहरण लेंगे, चर्चा करेंगे, कोई फायदा नहीं है, समझ में आना नहीं है। पचहत्तर की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विज्ञान अधिगम का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है? विज्ञान अधिगम का जो उद्देश्य है, अध्ययनकर्ताओं में ईमानदारी, अखंडता और सहयोग के मूल्य को, सहयोग के मूल्य की प्राप्ति कराना है, विज्ञान का एक उद्देश्य होता है। छिहत्तर की बात करते हैं, विज्ञान के मूल्यांकन में सतत तथा समग्र मूल्यांकन का अर्थ है। विज्ञान के मूल्यांकन में सतत एवं समग्र मूल्यांकन का अर्थ है विज्ञान के सभी पहलुओं का मूल्यांकन। सतत और समग्र, समग्र लिखा है ना, समग्र मतलब सभी, तो सभी पहलुओं का मूल्यांकन होता है।
सतहत्तर की बात करते हैं, समस्या समाधान विधि का एक चरण नहीं है, तो समस्या समाधान का एक चरण जो आपका नहीं है वो इसमें से स्थिति की कल्पना करना। देखिए देखिए समाधान का प्रयास तो आप करेंगे ही, निष्कर्ष भी बाद में निकलेंगे, अवलोकन करेंगे तभी सब होगा। स्थिति की कल्पना करना ये एक थोड़ा सा गलत लग रहा है, इसमें आप लोग अपना विचार दीजिएगा। सतहत्तर नंबर में अपना आप आंसर रखिएगा और मैं आपको जवाब देने का अवश्य प्रयास करूंगा। आपका देखिए इसमें क्या है, विज्ञान की, विज्ञान में अनुरूपता विधि का एक चरण है। और देखिए अनुरूपता का मतलब होता है अवधारणाओं को एक दूसरे से जोड़ना। सेवेंटी नाइन नंबर की बात करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे संसार में पाए जाने वाले सबसे लंबे सर्प पूछा गया है। तो देखिए बहुत से लोगों ने एनाकोंडा लगा दिया था, लेकिन एनाकोंडा गलत है। जालीदार अजगर आप देखेंगे तो यहाँ पर पाइथन्स जो होते हैं वो सबसे बड़े होते हैं, काफ़ी बड़े होते हैं, नौ मीटर से ऊपर के होते हैं, तो ये सही है। विश्व भर में लोगों, लोगों द्वारा योग किया जाता है क्योंकि लोगों जो आपको लोगों को स्वस्थ रखता है योग, ये आपका सही है। देखिए चेचक के टी, टीके का जो आविष्कार किया था वो आपका किया था एडवर्ड जेनर ने किया था, ये आपका सही है, एडवर्ड जेनर। अगले की बात करते हैं बयासी नंबर में किसका उपयोग एक परिरक्षक के रूप में किया जाता है, तो सोडियम बेंजोनेट का प्रयोग किया जाता है। परिरक्षक मतलब जो कीटाणु से बचाता है ना, हमारी रक्षा करता है कोई भी चीज़ को बचाने के, तो सोडियम बेंजोनेट उसमें मिला देते हैं तो हमारी रक्षा करता है। ईस्ट, ईस्ट जो कुछ जैसे कहते हैं हम किंडवन कहते हैं, ये छोटे छोटे जीव होते हैं ईस्ट। तो ये क्या होता है, ईस्ट का प्रयोग हम लोग किसके उत्पादन में करते हैं, तो ईस्ट का उपयोग हम लोग एल्कोहल जब बनाते हैं ना, जब गन्ने के रस से एल्कोहल बनाते हैं तो ईस्ट के प्रयोग किण्वन विधि से हमारा सिरका बनता है और एल्कोहल बनती है इसी प्रकार से। 84 की बात करते हैं माइक्रोकंडिका। देखिए जिस प्रकार माइक्रो माइक्रोकंडिका जो है एटीपी से ऊर्जा ग्रहण करती है, एटीपी से ऊर्जा प्रदान करती है और बनाती है, उसी प्रकार राइबोसोम जो होते हैं ना वो प्रोटीन के बने होते हैं, तो प्रोटीन इसमें सही होगा। 85 की बात करते हैं, यदि एक सरल लोलक की आवृत्ति दो हर्ट्ज हो तो यह 16 सेकंड में कितने दोलन पूरा करेगा। देखिए एक सरल लोलक की आवृत्ति दो हर्ट्ज मतलब कि एक सेकंड में किए गए कंपनों की संख्या को ही हम आवृत्ति कहते हैं। एक सेकंड में दो हर्ट्ज है इसकी, समझ रहे हैं आप। एक सरल लोलक की आवृत्ति एक सेकंड में दो हर्ट्ज है तो यह सोलह सेकंड में कितना करेगी। देखिए एक सेकंड में दो है तो सोलह में बत्तीस करेगी ये। निम्नलिखित में से कौन सी धातु वायु में रखने पर जल उठ जल उठती, मतलब कि आग लग जाती है उसमें, तो सभी को मालूम है ये सोडियम क्या होता है, जब पानी में रखते हैं ना तो ये गोल गोल बहुत तेज़ी से घूमता है और जैसे आपको ऐसा लगे कि जैसे जलने का आभास होगा।
Magnesium dioxide hydroxide, magnesium hydroxide का उपयोग किस रूप में किया जाता है? तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग जो है अपचायी कारक के रूप में किया जाता है, ये आप लोग को सबको मालूम है। तो हमारे अब तीन क्वेश्चन बचे हैं, उम्मीद करते हैं आप लोग हमारे साथ साथ लगाते चले होंगे। और लास्ट में आप लोग बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही हुए इन तीस क्वेश्चन में से। यदि आप इस बार का एग्जाम दें तो ज़रूर बताइएगा, और किसी क्वेश्चन में डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आप लोग। अट्ठासी की बात करते हैं, देखिए किस गैस, कौन सी गैस पॉप ध्वनि के साथ जलती है? और ये बढ़िया क्वेश्चन था, काफ़ी नया क्वेश्चन था। इसका जो आंसर है वो हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन को जब ऑक्सीजन के साथ मिलाते हैं तो पॉप ध्वनि के ध्वनि के साथ मिलाते हैं तो बहुत तेज़ी से जलती है ये। 89 की बात करते हैं हम लोग। देखिए 89 में क्या है, कौन से, कौन सा असंपर्क बल का उदाहरण है? तो ये थोड़ा डाउट वाला क्वेश्चन था, इसमें काफ़ी कंफ्यूजन है। आप लोग भी इसको सर्च कीजिएगा गूगल में, मैंने देखा है। तो इसमें क्या है आपका पेशी बल जो है आपका वो जो संपर्क बल है, और गुरुत्वाकर्षण और चुंबकीय बल ये दोनों असंपर्क बल दिए हुए हैं। गूगल में सर्च किया मैंने तो, तो यहाँ पर दूसरा और तीसरा दोनों सही होना चाहिए, होना चाहिए था आपका, लेकिन ऑप्शन में दोनों सही होने का कोई यहाँ पर दिया नहीं है। तो पहला दूसरा दिया हुआ है या तो सिर्फ एक लगा सकते हैं आप। तो इसका जो आंसर मेरे हिसाब से होना चाहिए गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण बल और चुंबकीय बल दोनों होना चाहिए था। पर आप लोग अपने विचार दीजिएगा, अगर आपको कुछ पता है इसके बारे में तो अवश्य बताइए। और जैसा मैंने सर्च किया उस हिसाब से आपको बता रहा हूँ, दूसरा और तीसरा इसका आंसर जो दे रहा था। और अगला क्वेश्चन हमारा है, मधुमेह रोग किस हार्मोन से द्वारा नियंत्रित होता है? तो मधुमेह जो रोग होता है आपका, इंसुलिन की जब कमी हो जाती है तो जो आपका मधुमेह रोग हो जाता है। तो नब्बे का हमारा दूसरा क्वेश्चन हो जाएगा। तो आप लोग हमारे चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हो तो हमारे चैनल की ओर से जुड़ जाइए। आगे की वीडियो हम जल्द से जल्द डालेंगे। अभी आपका एग्जाम खत्म हुआ है तो धीरे धीरे हमको क्वेश्चन पेपर मिल रहा है, वैसे ही हम आपको सॉल्व कराएंगे। तो इसको सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपके पास एक वीडियो आ जाएगा, हर समय आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। और कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में कहिए, आप इसको दबा देंगे तो ये आपका काला हो जाएगा। और वीडियो अच्छा लग रहा हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।